नमस्ते सभी को, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है मेरी YouTube channel Indian postal life पर। So as the people know, department of post की तरफ से GDS सिलेक्शन के लिए वैकेंसीज निकाली गई थी Schedule सेकंड के अंडर, जो कि जुलाई अगस्त में निकाली थी 2023 में। सो, उसकी अब Schedule सेकंड में फोर्थ merit list आ गई है, जिसे कि आप ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। सो, उसके लिए आपको सिंपली जाना है ऑफिशियल वेबसाइट पर GDS की, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं। सो, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन पर सर्च कर लेना है indiapost GDS online dot G O V dot in. Then आपके पास कुछ इस तरह से ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होकर आ जाएगी। Then आपको साइड में दिख रहा होगा कैंडिडेट कॉर्नर, तो आपको स्क्रॉल करते हुए सिंपली नीचे की तरफ आ जाना है। Then आपको लास्ट में GDS 2023 Schedule second short list दिख रही होगी, आपको इस पर सिंपली क्लिक करना है। Then आपको स्टेट को सिलेक्ट करना है, जैसे मैंने हिमाचल को सिलेक्ट कर लिया है। Then list 4 पर क्लिक कर देना है। इसी के साथ आपके पास लिस्ट ओपन होकर आ जाएगी, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं। सो, सबसे पहले इसमें दिया गया है कि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाना है डिविजनल हेड ऑफिस में, जिधर भी आपने फॉर्म को फिलअप किया था। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको एक बता देती हूँ कोई, जैसे कि, अ, जो ये फर्स्ट कैंडिडेट है इन्होंने सेलेक्ट किया है चंबा डिवीज़न, तो इन्हें चंबा डिवीज़न हेड ऑफिस जाना है अपने डॉक्यूमेंट्स को लेकर, जो भी वेरिफिकेशन के लिए डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड है। सो, आप इस तरह से merit list को डाउनलोड कर सकते हैं अपने फ़ोन पर ही। आपको कोई भी साइबर कैफ़े में जाने की ज़रूरत नहीं है, आप घर पर बैठकर ही अपने फ़ोन में पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं और अपना रिजल्ट देख सकते हैं। सो, आपको एक मैसेज भी दिया गया है, एसएमएस और email will be send to your registered mobile number. So ये वैसे आपके पास जो भी रजिस्ट्रेशन आपका नंबर है आपके एसएमएस के थ्रू या फिर मेल के थ्रू आपको सेंड हो ही गया होगा, बट अगर ना हुआ हो सो आप सिंपली पीडीएफ को डाउनलोड करके भी अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जा सकते हैं। नेक्स्ट अब मैं गुजरात की पीडीएफ डाउनलोड करने वाली हूँ, तो सिंपली आपको गुजरात पर क्लिक करना है। Then इस तरह से आपके पास कुछ Schedule सेकंड की list fourth merit list open हो जाएगी। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख ही सकते हैं कि अब जो सिलेक्शन है कुछ एक कैंडिडेट्स का 86%, 87%, 88% पर भी होने लगा है। सो, जैसा कि आप देख सकते हैं 77% पर भी है, 76.2% पर भी है, जो कि पीडब्ल्यूडीए में है।
बट आप देख सकते हैं जनरल कैटेगरी में भी 88, 86, 80 परसेंट भी है कहीं कहीं। सो ये अच्छी बात है कि अब merit list थोड़ी डाउन हो गई है, वरना जो मैं लास्ट तक देख रही थी तो उसमें हंड्रेड परसेंट या नाइन्टी एट, नाइन्टी नाइन ऐसे ही परसेंटेज पर सिलेक्शन हो रही थी। सो, अब मैं इससे नेक्स्ट जो है चेकआउट करने वाली हूँ आपका पंजाब सर्कल का। फोर्थ लिस्ट पर आपको सिंपली जाना है, देन आपके पास कुछ इस तरह से merit list ओपन हो जाएगी। सो, एक बात का आपको ये भी ध्यान रखना है कि जहाँ पर भी आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए अपने डिविजनल हेड ऑफिस में जा रहे हैं, आपको वहाँ पर रिपोर्ट ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर 2023 से पहले करना है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर भी दिया हुआ है। सो, आप इस तरह से चेकआउट कर सकते हैं अपनी merit list को, जिस भी सर्कल से आप बिलोंग करते हैं। सो एट लास्ट अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर करें ताकि आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Thank you for the watching.